वहीं मिशन पंजाब पर है अरविंद केज़िवाल मोगा में प्रेस कॉन्फिंस कर रहे हैं सुनते हैं लोगों को बढ़ाई और उससे भी जादा पंजाब की महिलाओं को बढ़ाई जिनों ने इस आंदोलन में कदम से कदम मिला के हिस्सा लिया आज मैं एक बहुत बड़ा एकलान करने आया हूं महिलाओं की सशक्ति करन की महिलाओं को शक्ति देनी चाहिए महिलाओं का सशक्ति करन करना चाहिए इसकी बाते तो बहुत होती है बड़ी बड़ी बाते करते हैं नेता भी करते हैं पड़े लिके लोग भी करते हैं मैं आप से पूछना चाहता हूँ कहते हैं पैसे में बड़ी ताकत होती है होती है अगर जेब में पैसा हो तो फिर आदमी कुछ भी खरीद सकता है कहीं भी जा सकता है आदमी को आजादी मिल जाती है पैसा बड़ी ताकत देता है तो आज मैं ये एलान करना चाहता हूँ आम आदमी पार्टी की पंजाब में सरकार बनेगी पंजाब की हर महिला को 18 साल से उपर की हर महीला को हर महीने 1000 रुपे उसके अकाउंट में हम दलवाया करेंगे सब के अगर एक परिवार में एक बेटी है एक बहू है एक सास है तो तीनों के अकाउंट में 1000 रुपे आएंगे जिन माताओं को बढ़ापा पेंशन मिल रही है उनको बढ़ापा पेंशन मिलती रहेगी उसके अलावा 1000 रुपे मिलने मिला करेंगे आप सोच सकते हो अभी तक मैं समझता हूं मैंने पिछले कई दिनों से मैं इसके उपर काम कर रहा हूं ये केवल पंजाब पंजाब नी ये केवल भारत भारत नी ये दुनिया के इतिहास का सबसे बड़ा महीला सशक्तिकरन कारेकरम होने वाला है दुनिया का मुझे ने लगता पूरी दुनिया में आज तक किसी भी सरकार ने पूरी दुनिया में आज तक किसी भी सरकार ने अपनी हर बेटी, हर बेहन और हर मा के एकाउंट में हर महीने हजार उपे डलवाए हूंगे और आप इसकी कल्पना करके देखिए 18 साल की, 19 साल की, 20 साल की जो हमारी बेटियां है मैं बहुत सारी ऐसी बच्चीयों को जानता हूं जब उनको हजार उपे मिलेंगे, वो कॉलेज जा सकते हैं कई बार किसी बेटी का मन करता है नया सूट खरीद लूँ पिता जी के पास जाके पैसे मांगने पड़ते हैं शरम आती है पिता जी पता नहीं देंगे, नहीं देंगे अब उसको पिताजी के पास जाने के जरूरत नहीं, वो मॉर्केट जाकर सूट खरीद के ला सकती है कितने सारी हाउस वाइफ हैं, ग्रैनी आया हैं, बच्चे कुछ भी मांगते हैं, पती से पैसे मांगती हैं, पती पैसा देता नहीं हैं अब उसको पती का मूँ डीकने की जरूरत नहीं है अब वो खुद अपने हजार उपए से अपने बच्चों के लिए छोटी-छोटी चीज़े खरीद सकती है उसका मन करता है मैं नई साड़ी खरीद रूँ कई साल हो गए पती ने साड़ी नहीं दिलाई अब वो अपने भाई के इस पैसों से नई साड़ी खरीद सकती है माताएं बुड़ी माताएं कितनी साथ मैं माताओं को जानता हूं जो बचा बचा के थोड़ा सा दस रुपए इदर से बचा लिए बीस रुपए उदर से बचा लिए बचा बचा के पैसे जमा करती है, कभी बेटी माई के आएगी, माई के उसको बेटी को छुपके से थोड़े से पैसे उसके हाथ पे रख देती है, मोधी जी ने चार साल पहले नोट बंदी करके सारे पैसे बेड़े गर्प कर दिये थे, सारे, करे थे नहीं करे थे, अब बेटी माई के आती है बेटी माई के आती है माँ सौ रुपे बड़ी मुश्किल से निकाल के देती है अब माँ उसको हजार रुपे दिया करेगी कहीं कि मेरे बेटे ने भिजवाए है हजार रुपे तेरे लिए मैं जितना सोचता हूं इस योजना के बारे में उतना मुझे यकीन है कि ये एक योजना है जो हमारी महिलाओं को इतनी ताकत देगी हजार उपे बहुत ज़्यादा नहीं होते मेरे जो विरोधी हैं वो कहेंगे पैसा कहां से आएगा पैसा कहां से आएगा मैं कई बार टीवी में देखता हूं चन्नी साहब के खबे पासे ट्रांस्पोर्ट माफिया बैठा होता है सज्जे पासे रित्ता माफिया बैठा होता है ये दो माफिया खतम कर दिये तो पैसा ही पैसा आजाएगा पैसे की चिंता मत करो पैसा बहुत है, सरकार के वस बहुत पैसा है, जब हमने दिल्ली में महिलाओं की बसों के अंदर टिकेट मुफ्त है, हमें देखा देखी कैप्टेन साब ने भी करी थी, लेकिन कैप्टेन साब ने सरकारी बसों की करी, प्राइवेट की नहीं करी, जब मैंने वो बसें फ्री करी डेड़ सो करोड का खर्चा आया उसी टाइम गुजरात के मुख्यमंत्री ने अपने लिए प्राइवेट प्राइवेट इस्तेमाल के लिए एक हवाईजाज खरीदा एक सो नब्बे करोड रुपे का उन्होंने अपने लिए प्राइवेट हवाईजाज खरीदा एक सो नब्बे करोड का मैंने अपने लिए हवाईजाज नहीं खरीदा आज भी मैं जो सब के लिए हवाईजाज होता उसी से आता हूँ गाड़ी से इधर आया हूँ एक एक मुख्यमंतरी के उस तीन तीन चार चार हवाईजाजाज नहीं मैंने अपने लिए हवाईजान जी खरीदा डेड़ सो करोड रुपे में मैंने दिल्ली की सारी महिलाओं की बसें फ्री कर दी तो आपके लिए ये हम लागू करेंगे पैसे की चिंता मत करना ये सारे कहेंगे पैसा कहां से आएगा एक ही बात कहूंगा बड़ी सोच समझ के मैं वादा करता हूँ लेकिन केजरी वाल जो कहता है वो करता है मैं हवा में बात नहीं करता हूँ अब एक जिम्मेदारी आप सब लोगों की ये वाला चुनाव पंजाब का भविश्य बदल सकता है दिल्ली के बारे में आप सब लोग जानते हो दिल्ली के बारे में आप पंजाब का बच्चा बच्चा जानता है कैसे दिल्ली में स्कूल अच्छे हो गए अस्पताल अच्छे हो गए महुला क्लिनिक बन गए, बसे अच्छी हो गई, पानी अच्छा हो गया, बिजली मुफ्त हो गई, बिजली 24 घंड, इतना काम हो गया दिल्ली के अंदर, पंजाब में भी हो सकता है, पंजाब में भी हम कर सकते हैं, ये वाला चुनाव हम सब लोगों को मिल के लड़ना है, और चुनाव के एक दू दिन पहले, पिता जी सब को गुलाते थे घर में, हाँ भी सारे जाने फलानी पाटे को वोट देके आना, सारी हाँ जड़के हाँ जी सब देके आएंगा, या पती कहते थे पतनी को कि भर इसको वोट देनी है, पतनी मान जाती थी बैचारी, इस बार घ महिलाएं तै करेंगे कि वोट किसको देना है महिलाएं अपनी वोट तो देंगी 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 कि नहीं देंगी अपनी वोट तो देंगी देंगी लेकिन हर महिला को जिम्मेदारी लेनी है कि घर के अंदर हर पुरुश को मनाना है उनको मनाना है कि देखो पंजाब जिस भी पार्टी को अपने पती को अपने पता जी को अपने बेटे को उसको बोलना बच्चे अपने पती को बोलना जी आपकी जो मर्जी पार्टी हो हमें आपकी पार्टी से कोई विरोध नहीं है लेकिन इस बार एक बार एक मौका केजरि केजरी वाल को देखे देखो भविश्य बदल जाएगा एक और बहुत जरूरी बात है मैं पिछले कुछ दिन से देख रहा हूं आज कल पंजाब में एक नकली केजरी वाल घूम रहा है एक नकली केजरी वाल घूम रहा है मैं जो भी पंजाब में आके वादा करके जाता हूं वो दो दिन बाद वही बोल देता है करता नहीं है करता नहीं है कि नकली है मैं आया पंजाब में मैंने का हम बिजली फ्री करेंगे दो दिन बाद कहता है बिजली फ्री कर दी यहां इतनी महिला है बैटी है जिस जिस की बिजली का बिल जीरो आया हाथ खड़े कर दो किसी का बिजली का बिल जीरो आया अभी उनका लुधियाना में भाशन चल रहा था मैं और भगवंत देख रहे थे उसको वहां कहता है कि पंजाब में हमने 404 सु यूनिट बिजली फ्री कर दी मैं पूरे पंजाब के लोगों से जानना चाहता हूँ तो अगर पूरे पंजाब में एक भी आदमी का जीरो बिजली का भी लाया हो तो मिर को बता दो